Hello friends, as always myself Bhartendu Bhushan. आज जिस टॉपिक के ऊपर हम लोगों को डिस्कशन करना है बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। देखिए, आज हम लोग Bangladesh और जो India का मैत्री दिवस है तो उसी कुछ मुद्दे पर को जो है डिस्कशन करेंगे। Bangladesh एंड India के जो बाइलेटरल रिलेशंस हैं वो तो काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आप लोगों को मालूम है कि India और Bangladesh का रिलेशन जो है 1971 से किस तरीके से जो है चलता गया और अभी जो है बहुत सारे जो है आपको दिखने में ट्रेड जो है India और Bangladesh के साथ होता है, उस पर भी जो है हमें देखने के लिए बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स है, जूट है, लेदर है, प्लास्टिक्स है, इन सब चीज़ों का जो है कुछ चीज़ों का आयात भी होता है, कुछ चीज़ों का निर्यात भी होता है। तो कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि एक अच्छा खासा जो है है दोनों देशों के बीच में जो है व्यापार का संबंध भी है और तमाम जो है यदि बात करें कि कल्चर या तो ट्रेडिशंस के, तो आप लोगों को तो पता ही है 1947 से पहले Bangladesh और India दोनों एक ही था। बट आफ्टर जब पूर्वी पाकिस्तान और नाइनटीन नाइनटीन सेवेंटी वन में जब India और पाकिस्तान ने बहुत ही क्रूरता Bangladesh पर जो है अत्याचार किया, तो उस समय जो है भारत की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने जो है, है वो लिबरेशंस करवाया था Bangladesh का। और उसके बाद जो है जब Bangladesh लिबरेट हो गया तो शेख मुजीबुर रहमान जो है वो वहाँ के से जो है Bangladesh से हीरो बनकर निकले थे, क्योंकि वही बेसिकली उनका एक बहुत बड़ा योगदान माना जाता है Bangladesh के लिबरेशंस में। तो ये इसके जो है एक बैकग्राउंड है। लेकिन आज ये लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले एज ऑलवेज I hope कि आप सब जो है वेल एंड फाइन होंगे। चैनल पे यदि नए हैं तो चैनल को please like share and subscribe कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन, तमाम नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है, क्योंकि ये आज हम लोग बात करेंगे मैत्री दिवस के बारे में। मैत्री दिवस जो है बहुत ही मॉडर्न टाइम का, यदि कहें तो करंट अफेयर्स के अंदर बहुत ही इम्पोर्टेंट एक पॉइंट है मैत्री दिवस का। और मैत्री दिवस को यदि समझते हैं तो आपको पता चलेगा कि जो India है एज टुडे, ओके, इस समय में, मतलब ये एक दो साल तीन साल के बीच में जो है, और जो Bangladesh के साथ जो हमारा संबंध है, India का जो संबंध है, मतलब किस तरफ जा रहा है, तो इस चीज़ों को एक जो है एनालाइज करने में काफ़ी ये लेक्चर आप लोगों को मदद पहुंचाएगा। आ, क्योंकि जो भी दिखने में आता है, जो भी न्यूज़ में आपको मिलता है, आ, थोड़ा सा वहाँ से जो है भिन्न चीज़ों का भी पता चलेगा और ये मालूम होगा कि किस तरीके का जो है ट्रेड हम दोनों के बीच में है, किस तरीके का संबंध है, और बेसिकली India क्या सोचता है, मतलब कि India के जो सोचने वाले लोग हैं, प्रधानमंत्री हैं, तो वो क्या सोचते हैं, रक्षा मंत्री क्या सोचते हैं, विदेश मंत्री क्या सोचते हैं, तो ये सब बेसिकली जो मतलब जो डिप्लोमेटिक रिलेशंस होता है एक इंटरनेशनल रिलेशंस में के अंदर, तो वो लोग जो है क्या फैसला करते हैं और उन लोगों के मन में Bangladesh के प्रति क्या भाव है, तो इन चीज़ों का पता चलेगा। और उसके पहले जो है वो Bangladesh का भी कुछ चीज़ें हमें जो है समझ में आएगा, क्योंकि बहुत सारे जो हैं आपको लोगों को पता होगा कि काफ़ी सारे न्यूज़ में ये बात आता रहता है कि वहाँ पे जो अल्पसंख्यक के साथ जो है जिस तरीके से जो है अत्याचार होता है, क्रूरता होता है, और वो फिर जो है वो कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं रह जाता है पाकिस्तान या Bangladesh में ये कहने से, या अफगानिस्तान को के नाम लेने में। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो आपको जब 1971 के वार को आप देखोगे और एनालाइज करोगे करोगे तो आपको उसमें भी पता चलेगा कि जो लिबरेशन फाइट था, Bangladesh का स्वतंत्रता संग्राम का जो युद्ध था, उसमें भी काफ़ी सारे ऐसे लोग थे जो बंगाली मूल के थे, जो बांग्ला बोलते थे, लेकिन उनको लगता था कि पाकिस्तानी आइडियोलॉजी के लोग थे। तो पाकिस्तानी के आइडियोलॉजी के जो Bangladesh के अंदर लोग हैं वो बेसिकली जो है पाकिस्तान के ही गुण गाते हैं, पाकिस्तान के ही जो है खाते Bangladesh के हैं, लेकिन गुणगान जो है पाकिस्तान के गाते हैं। तो ये चीज़ को समझना पड़ेगा। और कहीं ना कहीं जो हिंदू पे और जो भी माइनॉरिटी पे, अल्पसंख्यकों पे जो अत्याचार होता है Bangladesh के अंदर, तो उन सब चीज़ों में आप उनका डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट समझ सकते हो और मान सकते हो। जब तिरानवे हज़ार सेना जो है हमारे भारत जो है वो पाकिस्तान को सरेंडर किया करवाया था और जो है इंस्ट्रूमेंट ऑफ सरेंडर पे जो पाकिस्तान ने साइन किया था, उस समय में तिरानवे हज़ार में काफ़ी सारे ऐसे लोग आपको थे जो बंगाली थे और बांग्ला से मतलब Bangladesh से बिलोंग करते थे, लेकिन वो अपने ही देश के खिलाफ जो है बात करता था। तो कहीं ना कहीं वो चीज़ों को भी हम लोगों को समझने की ज़रूरत है, तब जाकर जो है हम Bangladesh को समझ पाएंगे। इस वजह से ये लेक्चर बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। आज हम चलेंगे और डिस्कशन करेंगे ये मैत्री दिवस क्या है और प्रधानमंत्री मोदी ने इस चीज़ को ऑर्गेनाइज करने के लिए और पूरे विश्व को जो है एक साथ जो है Bangladesh के, के लिए और India का, Bangladesh और India का रिलेशन क्या है, इस चीज़ को समझाने का प्रयत्न किया गया है। तो ये बहुत ही एक जो है थीम्स और जेनरिक थीम्स हो जाता है India के लिए भी, और इस वजह से हम सबको जो है Bangladesh के साथ India का क्या रिलेशन है उस चीज़ को समझने की ज़रूरत है, एनालाइज करने की ज़रूरत है, ताकि जो है कुछ जो है वो कुछ गिने चुने लोगों की वजह से जो है पूरे जो है अंतर्राष्ट्रीय संबंध जो है वो बिगड़ते बिगड़े नहीं, क्योंकि पीपल टू पीपल कांटेक्ट जो होते हैं, पीपल टू पीपल आइडियोलॉजी और थिंकिंग जो होता है वो बेसिकली बहुत ही मायने रखता है।
तो दोस्तों चलते हैं, लेकिन चैनल पे यदि आप नए हैं तो please like share and subscribe कर दीजिए। इससे क्या होगा कि हमें भी इंस्पिरेशन मिलता है कि नए और भी इम्पोर्टेंट टॉपिक पे और अच्छी तरीके से जो है वीडियो डाल देंगे। सो लाइक कि अब हम जो है let us continue this topic that is very interesting today, India Bangladesh to celebrate Maitiri Diwas. Maitiri Diwas means the friendship day on the six of December. प्रत्येक साल जो है 6 दिसंबर को ये फैसला हुआ है कि India और Bangladesh जो है वो मैत्री दिवस सेलिब्रेट करेंगे। तो India and Bangladesh जो है जो डिसाइड किया है कि 6 दिसंबर को ये सेलिब्रेट करेंगे। क्यों? यहाँ पे मैत्री दिवस का जो प्रपोजल है बेसिकली ये Friendship Day जो है वो तब सामने आया, दुनिया को पता चला जब पीएम मोदी ने Bangladesh का विजिट किया था 2021 के मार्च महीने में ही। तो 2021 के मार्च महीने में जब पीएम मोदी Bangladesh गए थे उसी वक्त ये फैसला आया था और उसी वक्त जो है वो पीएम मोदी का जो है ये अप्रूवल था कि हाँ India और Bangladesh के बीच में जो है ये मैत्री दिवस अब प्रत्येक साल, मतलब ये पहला मैत्री दिवस जो है आप समझ सकते हो कि ये पहला मैत्री दिवस है, इसलिए भी ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इसका बहुत ही व्यापक कल के डेट में जो है बहुत ही व्यापक आपको असर देखने को मिलेगा, काफ़ी सारे थीम्स मिल जाएंगे आपको इस पे। तो तमाम चीज़ें मैं रिकॉर्ड एक दिन पहले कर रहा हूँ, कल जो है मैं इस वीडियो को पब्लिश करूँगा। तो मतलब आज के डेट में जो है वो 6 दिसंबर को ही मैं पब्लिश कर रहा हूँ, लेकिन रिकॉर्ड एक दिन पहले किया हूँ। तो बात करता हूँ कि इसके पीछे क्या लॉजिक था। तो बेसिकली जो लिबरेशंस ऑफ Bangladesh हुआ था, जैसा कि India ने सबसे पहले जो है 6 दिसंबर 1971 को जो है रिकॉग्नाइज किया था, ये माना जाता है कि 10 दिन पहले था। So India was one of the first country to established bilateral diplomatic tie Bangladesh के साथ। पहला India था दुनिया में जो India ने जो है Bangladesh के साथ सबसे पहली बार, सबसे पहली बार जो है India ने Bangladesh को रिकॉग्नाइज भी किया और डिप्लोमेटिक रिलेशंस जो है वो स्थापित किया। इस वजह से India और Bangladesh की इम्पोर्टेंस और रिलेशनशिप आपको पता चल सकता है इन तमाम चीज़ों से कि what the history say about the relation between the two nations. Okay, that is one of the Bangladesh and the second is India. तो बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है गाइज यदि हम इस बात को समझते हैं तो। अब देखिए प्राइम मिनिस्टर जो है वो जाते हैं कहाँ पे, प्राइम मिनिस्टर जाते हैं आपको Bangladesh, और Bangladesh जाने के बाद ये जो है डिसीजन लेते हैं कि अब से जो है Bangladesh और Bangladesh और India जो है प्रत्येक वर्ष 6 दिसंबर को जो है मैत्री दिवस का आयोजन करेंगे, सेलिब्रेट करेंगे। So according to the joint statement, एक ज्वाइंट स्टेटमेंट आता है किसके माध्यम से, तो joint statement issued by the prime ministers of external affairs, prime minister Modi highlighted.
that Bangladesh, okay, Sheikh Mujibur Rahman one of the greatest leader हुए and one of the modern time. So modern time के इसमें नो डाउट कि शेख मुजीबुर रहमान जो है बहुत ही जो है ग्रेटेस्ट लीडर है, क्योंकि उन्होंने ही जो है आज़ाद करवाने में उनका बहुत बड़ा योगदान है Bangladesh के लिबरेशन करवाने में। So it is important to understand. Okay, तो मोदी जी का ये जो है कहना जो है अपने आप में जो है तार्किक है और आर्थिक भी है, क्योंकि इससे बहुत बड़ा एक अर्थ निकलता है, समझ निकलता है कि शेख मुजीबुर रहमान जो है कितने बड़े जो हैं वो इंटरनेशनल लीडर के तौर पे जो है मॉडर्न टाइम में उनका नाम लिया जाता है। अब हम बात कर लेते हैं, थोड़ी सी बात करूंगा यहाँ पे मैत्री दिवस के बारे में। तो मैत्री दिवस जो है बेसिकली ये 18 कंट्री में, 18 कंट्री में मनाया जाएगा इस बार 6 दिसंबर को। और कहाँ कहाँ मनाया जाएगा यदि बात कर लेते हैं थोड़ा सा, तो ढाका, न्यू दिल्ली तो होगा ही, इसके केंद्र पे होंगे, लेकिन आपको दूसरे भी कंट्री जैसे क्या bell okay bell Belgium, Canada, Egypt, Indonesia, Russia, Qatar, Singapore, UK, Australia, France, Japan, Malaysia, Saudi Arab, South Africa, Switzerland, Thailand, UAE और and USA, okay and USA. So इतने देशों में जो है इस बार ये मैत्री दिवस का आयोजन हो रहा है और सेलिब्रेशंस होगा। जो भी प्रवासी मूल के भारतीय हैं, जो भी दूसरे देश में रहते हैं या बांग्लादेशी मूल के जो है बांग्लादेशी हैं जो दूसरे नेशंस में इन सब देशों में रहते हैं, वो भी मनाएंगे। और जो है India और जो है कई देशों में India और Bangladesh के जो है वो दूतावास में भी इन चीज़ों का जो है आपको असर देखने को मिलेगा। बहुत सारे सेलिब्रेशंस होगा, कहने का मतलब। So between the peoples of India and Bangladesh, okay, that have been जो है वो forget in blood and shared sacrifice. तो क्यों होगा ऐसा? क्योंकि India, आप लोगों को पता होगा कि India Bangladesh का जो लिबरेशन फाइट था वो कहीं ना कहीं शुरू तो Bangladesh से हुआ था और शुरू पाकिस्तान के क्रूरता और अत्याचारों से हुआ था, लेकिन उसमें जो है लिबरेशन Bangladesh में स्टार्ट हुआ, लेकिन उसमें मरने वाले जो वीर सेना थे या जवान थे वो कहीं ना कहीं India और Bangladesh दोनों के थे। इस वजह से जो है एक तरीके से हम कह सकते हैं कि ये कॉमन एक जो है सेक्रीफाइस था। ओके, सो दुनिया में ये जो है सबसे कम समय में सबसे बड़ा युद्ध लड़ा गया था और सबसे बड़ी हार जो है दुनिया में यहाँ पे जो है पाकिस्तान के क्रूरता और अत्याचार का हुआ था। तो इस वजह से आप लोगों को समझ में आ सकता है कि ये कितना महत्वपूर्ण हो जाता है। यदि हम ट्रेड रिलेशंस पे बात करते हैं गाइज, तो बहुत सारे चीज़ हैं जो निर्यात होता है। ट्रेड रिलेशंस जो Bangladesh के साथ है बहुत इंपॉर्टेंट है समझने के लिए।
क्योंकि प्लास्टिक है, Bangladesh को हम जो है India से जो है आपको प्लास्टिक जाता है, बहुत सारी चीज़ है, मसाले जाते हैं, ओके, मेडिसिन्स जाते हैं, उसी जगह पे जो है जूट आता है Bangladesh से, मीट आते हैं, फैट आते हैं, ये सब चीज़ जो है Bangladesh से इंपोर्ट होता है India में। और कुछ चीज़ जो चीज़ें जो है जैसे प्लास्टिक हो गया, मेडिसिन्स हो गया, स्पाइस हो गया, ये सब India से Bangladesh जाते हैं। ऐसे ही तमाम ऐसे चीज़ हैं जो है मतलब India और Bangladesh में कहने का मतलब एक तरीके से बहुत ही अच्छा जो है रिलेशंस है मॉडर्न टाइम में भी। सो इट मीन्स व्हाट, यदि ये है कि कुछ जो है अलगाववादी तबके के लोग जो हैं India में भी हैं और Bangladesh में भी हैं, वो बेसिकली जो है रिलेशंस को डाइवर्ट करने का भी कोशिश करते हैं और जो है ये डिप्लोमेटिक रिलेशंस जो India और Bangladesh के बीच में है उसको डैमेज करने का भी काम करते हैं। सो आई थिंक आप लोगों को इस जो यह जो मैत्री दिवस जो 6 December को प्रधानमंत्री मोदी ने के जो है वो अनाउंसमेंट पे ये कंडक्ट किया जा रहा है, आई थिंक उसके थीम्स को आप लोगों को समझ में आ चुका होगा। So I think it is too much important to all of us. Okay, so let us subscribe the channel.